नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा बनाए गए वीडियो आपको पसंद आ रहे होंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम एक ऐसी समस्या की बात करेंगे जो कि हर विद्यार्थी की समस्या है। जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देखकर समझ भी गए होंगे कि मैं आज किस समस्या के बारे में बताने जा रहा हूँ। एक ऐसी समस्या जो हर पढ़ने वाले को आती है, पढ़ाई करते समय नींद का आ जाना। हर व्यक्ति के साथ ये समस्या होती है, जब भी वो पढ़ाई करने लगता है उसे नींद आने लगती है। तो पढ़ाई करते समय नींद आ जाना बहुत आम समस्या है। ये अक्सर होता है कि जैसे ही हम पढ़ने बैठते हैं हमें नींद आने लग जाती है, साथ ही पढ़ने में मन भी नहीं लगता है। और यह सिर्फ एक दिन की समस्या नहीं है बल्कि प्रतिदिन की समस्या है। पर क्या आप जानते हैं कि आपको पढ़ते समय अक्सर नींद क्यों आ जाती है? शायद नहीं जानते। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिनकी वजह से हमें पढ़ते समय नींद आने लगती है। आज हम आपको बताएंगे कि पढ़ाई करते समय नींद आने से कैसे बचें। तो आज का वीडियो हम शुरू करते हैं कि पढ़ाई करते समय हम नींद से कैसे बच सकते हैं। उसके मैं कुछ उपाय आपको बताऊंगा, आप जिनको फॉलो करेंगे तो आप नींद से बच सकते हैं और आपका पढ़ाई में पूरा मन लगेगा। तो पहला उपाय है, रात को सोने से पहले हल्का भोजन करें। अक्सर देखा गया है कि रात के समय पढ़ते समय काफ़ी नींद आती है। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो रात को हमेशा हल्का खाना खाएं। अगर आप ज़्यादा खाना खाते हैं तो आपको अवश्य नींद आएगी और पढ़ाई नहीं कर पाएंगे। ज़्यादा भोजन करने से उसका पाचन होने में भी ज़्यादा समय लगता है, जिस वजह से हमें आलस आ जाता है। तो ये पहला उपाय हुआ, पढ़ते समय नींद से बचने के लिए रात को सोने से पहले हल्का भोजन करें। दूसरा उपाय है, चीज़ों को रटना नहीं चाहिए। अक्सर ऐसा होता है कि अक्सर अगर हमें कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो हम उसे रटने की कोशिश करते हैं, जिस वजह से पढ़ाई काफ़ी बोरिंग लगने लगती है और नींद आने लग जाती है। जब हम चीज़ों को रटते हैं हमें एक मशीन की भांति काम करना पड़ता है और हमारे दिमाग पर एक दबाव सा बन जाता है, प्रेशर बन जाता है। इसलिए जहाँ तक हो सके चीज़ों को समझने का प्रयास करना चाहिए ताकि आपकी रुचि बनी रहे और आपका पढ़ने में भी मन लगा रहे। तो हमें चीज़ों को रटना नहीं चाहिए बल्कि समझ के याद करना चाहिए। ये तीसरा उपाय है, समझ में आ चुके पाठ को ही पढ़ें। उसी लेसन को पढ़ें जो आपको अच्छे से समझ में आ गया हो। ये बात है रात को पढ़ते समय की। उसी लेसन को पढ़ें जो आपको अच्छे से समझ में आ गया हो। अगर आप रात में टीचर के पढ़ाए पाठ याद करते हैं जिनको आप पूरी तरह से समझ चुके हैं तो आप अधिक समय तक पढ़ पाएंगे और आपको नींद भी नहीं आएगी। समझे हुए पाठ को पढ़ने से आप उसे इंटरेस्ट के साथ पढ़ते हैं, जिस कारण आपको नींद भी नहीं आती है। तो ये तीन उपाय हो गए। अगला उपाय है, किसी अन्य चीज़ों के बारे में न सोचें। ध्यान रहे कि पढ़ाई करते समय कभी किसी अन्य चीज़ों के बारे में न सोचें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका पढ़ाई में बिल्कुल भी मन नहीं लगेगा और आपको नींद आने लगेगी। फालतू की चीज़ों को पढ़ाई के समय अपने दिमाग से बाहर निकाल दें ताकि आप आराम से पढ़ सकें। अगला उपाय है नींद से बचने का, पढ़ाई थकान वाले काम न करें। पढ़ाई के लिए शरीर को पर्याप्त आराम देना भी आवश्यक है। अगर आप पूरे दिन कोई शारीरिक काम करते हैं तो रात में आपको थकान लग जाती है और फिर जब पढ़ने बैठते हैं तो नींद आने लग जाती है। इसलिए जहाँ तक हो
सके ऐसा कोई काम न करें जिससे आपके शरीर को परेशानी हो।
और अगला और अंतिम उपाय है मुंह धोएं। अगर पढ़ते समय नींद आ रही है तो आप ठंडे पानी से अपना मुंह धो सकते हैं। इससे अगर आपको ज़्यादा नींद आ रही है तो कुछ समय तक नींद आना बंद हो जाती है। और अंतिम उपाय है कि आप, आपको जब भी पढ़ते समय कहीं नींद आती है तो आप एक कप चाय या कॉफ़ी बनाकर पी सकते हैं, तो उसके लिए उससे भी आपको थोड़े समय तक जो नींद है उससे आप बच सकते।
हैं। तो ये थे आज विद्यार्थियों की समस्या को ध्यान में रखते हुए कुछ उपाय थे जो कि पढ़ते समय जिन विद्यार्थियों को नींद आती है, अगर वो ये उपाय अपनाएंगे तो कुछ देर तक हम इससे बच सकते हैं और हमारा मन पढ़ाई में लग सकता है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो आप लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद, मिलते हैं इसी प्रकार के अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।